चंद्रयान दो मिशन के लैंडर विक्रम को लेकर अभी तक कोई भी संपर्थ नहीं साथ पाई है और लगातार कोश्टे जारी है लेकिन जिस तरह से चंद्रमा पर दिन धल रहा है वैसे वैसे उम्मिदे भी धल रही है लेकिन यहाँ पर मायूस होने की बिल्कुल भी जरूर बत नहीं क्योंकि अभी भी ऑर्बिटर जो है वो पूरी तरह से काम कर रहा है और जिसका एज एक साल का था वो अब साथ सालों तक लगातार चंद्रमा की सत्या की तस्वीरे हमें भेजता रहेगा और जो एक्सपरिमेंट्स लैंडर और रोवर वहां चांद की सत्या पर करने वाले थे वो अब हमें ऑर्बिटर के अंदर मौजूद जो हाई रिजलीशन के कैमरा है और जो बाकी पेलोड्स है वो लगातार हमें वहां का डेटा भेजते रहेंगे जहां तक बात चंद्रयान तीन मिशन की है तो चंद्रयान तीन मिशन दोजा तेइस के अंत्या द लग जाती है चंद्रयान एक मिशन ने जिस तरह से चंद्रमा की सतया पर मौजूद पानी को खंगाला था वहीं चंद्रयान दो मिशन जहां पर हमने ऑर्बिटर लैंडर और रोवर तीनों को बेजा था और फिराल चंद्रमा के 100 किलोमेटर की दूरी पर लगाता परिक्रम कर रहा है और वहां का डेटाश् announced रहा है और चंद्रयान 3 मिशन अगर हम बात करे तो बहरत आप हमारा खुदका एक रोबॉट आप प्रोग्राम जैवसे इनिशिएट करेगा यानि चंद्रयान 3 मिशन में हम भारत का एक रबाट हुगा तोकि वहां पर मोज hemp ai experiments होंगे उसे करेगा इजरो ने ये बात पहले ही बता दिया और ABP News से भी जब हमने इजरो के चेर्मेंट के सिवन से हमने बातचीत की तो उन्होंने भी बताया था कि चंद्रयान तीन मेशन जो होगा उसमें हमारा खुद का एक रबोट तियार किया जाएगा उस रबोट को जो है हम चंद्रमा की सतया पर भेजेंगे तो ये किसी तरह से एक एक्सपरिमेंट के तौर पर भी होगा कि किस तरह से आने वाले सालों में हम जब हमारे एस्टनोट को चंद्रमा की सतया पर भेजेंगे तो वो किस तरह से इनिशियेट करेंगे तो ये कही ना कही एक्सपरिमेंट होगा जो कि चंद्रयान तीन मिशिन में मौजूद रबोट करेगा